Welcome back to my channel technical Jafar. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे ChatGPT को यूज़ कैसे करते हैं और ChatGPT पर कैसे प्रॉम्प्ट लिखना है, ChatGPT की मदद से अपने असाइनमेंट्स या फिर अपने नोट्स या फिर आर्टिकल्स कैसे लिखा सकते हैं, इस एआई टूल की मदद से हम घंटों का काम मिनटों में कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि मैं इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट टिप्स आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट ऑफ ऑल आपको गूगल क्रोम में ChatGPT ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ChatGPT सर्च कर रहा हूँ। ChatGPT जैसे होता है तो मेरा यहाँ पर अकाउंट लॉगिन ऑलरेडी है, तो मेरा डायरेक्ट यहाँ पर ChatGPT ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद हम यहाँ पर एक फर्स्ट प्रॉम्प्ट लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर एक फर्स्ट प्रॉम्प्ट डाल देता हूँ। Please help me to write an email to my manager informing that I am not feeling well and won't able to come to office tomorrow. तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट एक प्रॉम्प्ट लिखा है अपने मैनेजर को बताते हुए कि मैं कल ऑफिस नहीं आ सकता, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो चलिए देखेंगे ChatGPT से कैसे ईमेल मेरा बनाकर देगा। जैसे यहाँ पर मैं सेंड कर दिया हूँ, आप देखोगे यहाँ पर ChatGPT इस मैसेज को यहाँ पर जनरेट कर रहा है। आप देख रहे हो जैसे ही सेंड हुआ, यहाँ पर ChatGPT मेरा मैसेज यहाँ पर जनरेट करके दे चुका है। विद इन अ सेकेंड मुझे ये पूरा मैसेज या फिर मेरा जो ईमेल है वो बनकर मिल गया है। जस्ट पूरा सब्जेक्ट वगैरह सभी है यहाँ पर। तो जहाँ पर हमें जहाँ जहाँ पर हमें ब्रैकेट दिया गया है वहाँ पर हमें रिप्लेस कर देना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैनेजर का नेम डाल देना है, फिर उसके बाद यहाँ पर डेट डाल देने हैं और उसी के साथ बेस्ट रिगार्ड्स के साथ आप अपना नाम डाल देंगे और एज इट इज़ इसी को आप मेल कर सकते हैं। तो ChatGPT की मदद से यहाँ पर और एक मैं प्रॉम्प्ट लिख लेता हूँ। तो ChatGPT में मैं यहाँ पर और एक प्रॉम्प्ट लिखूँगा। अभी मैं यहाँ पर सेकेंड प्रॉम्प्ट डाल देता हूँ। Please help me to write an article on evolution of 5G network. तो जैसे मैं यहाँ पर सेंड कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हो एक the evolution of 5G network, यहाँ पर एक टाइटल के साथ पूरा यहाँ पर मेरा एक आर्टिकल लिखकर आ रहा है। आप देख रहे हो कैसे ChatGPT पूरा यहाँ पर आर्टिकल लिख कर दे रहा है। तो आप देख रहे हो यहाँ पर आर्टिकल कुछ ज़्यादा ही लंबा यहाँ पर जनरेट हो रहा है। अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो, अगर आपको कुछ वर्ड्स में वगैरह चाहिए तो वो भी आप उससे काम करा सकते हो। तो मैं यहाँ पर अभी इससे स्टॉप कर देता हूँ और आगे लिखता हूँ इन 500 वर्ड्स। जैसे मैं यहाँ पर 500 टाइप किया हूँ, आप देख रहे हो मेरा यहाँ पर आर्टिकल जो है सिर्फ 500 वर्ड्स में ही लिखकर पूरा मुझे मिल जाएगा। तो यहाँ पर मेरा पूरा 500 वर्ड में आर्टिकल पूरा मुझे लिखकर मिल चुका है। अगर इसे आप अगर और आप अगर छोटा करना चाहते हो तो भी वो आप इससे करा सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा इन 100 वर्ड्स।
अभी मैं यहाँ पर हंड्रेड वर्ड्स में इसी को जनरेट कराऊंगा। तो यहाँ पर छोटा सा आर्टिकल भी लिखकर मुझे मिल जाएगा। तो आपने देखा यहाँ पर कि हंड्रेड वर्ड्स में भी सेम आर्टिकल हम जनरेट करा सकते हैं। आपको जितने वर्ड्स की रिक्वायरमेंट है जस्ट आपको यहाँ पर उसे बता देना है, तो उतने वर्ड्स में ही आपको आपका आर्टिकल लिखकर मिल जाएगा। तो उसके बाद मैं यहाँ पर और एक प्रॉम्प्ट लिखूँगा। यहाँ पर मैं एक प्रॉम्प्ट लिखूँगा रेज्यूम बनाने के लिए। तो मैं यहाँ पर प्रॉम्प्ट पेस्ट कर देता हूँ। I am B C A graduate in M C A machine learning. I want to apply for data analyst job. Please help me make an impressive resume. तो यहाँ पर मैं इतना लिख कर इसे सेंड कर देता हूँ। तो यहाँ पर इस जॉब टाइटल के अकॉर्डिंग मुझे एक मेरा रेज्यूमे बनकर मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कुछ चीज़ें इसने बनाना शुरू कर दिया है। यहाँ पर मेरा वो एजुकेशन बैकग्राउंड भी लिखा है और डिग्री भी लिखा है, और मेरे जो डेटा एनालिस्ट को जो स्किल्स चाहिए वो पूरे यहाँ पर स्किल्स भी इसमें मेंशन किए हुए हैं। जस्ट आपको इतना टेक्स्ट लेना है, इसी टेक्स्ट को आपको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करके आप अपना रेज्यूमे बना सकते हो। अगर आपको इसमें इन एडिशन और भी कुछ ऐड कराना है तो भी आप ऐड करा सकते हो, या फिर आपकी कोई भी सर्टिफिकेट्स वगैरह भी अटैच कराना है, या फिर अपना या कोई और चीज़ भी ऐड कराना चाहते हो तो भी आप यहाँ पर इस ChatGPT की मदद से ऐड भी करा सकते हो। तो आप सिंपल इसी टेक्स्ट को आपको कॉपी कर लेना है और अपना रेज्यूमे बना देना है। Please make a PPT on Virat Kohli. तो यहाँ पर मैं एक प्रॉम्प्ट इसे और दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो स्लाइड बाय स्लाइड्स मुझे यहाँ पर मेरा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन मुझे यहाँ पर मिल रहा है। इसमें आपने देख रहे हैं कैसे मुझे स्लाइड्स यहाँ पर जनरेट करके दे रहे हैं विथ बुलेट पॉइंट्स के साथ। यहाँ पर कुछ ही सेकंडों में हमें कैसे पूरा पीपीटी यहाँ पर बनकर मिल गया है। आप देख सकते हैं पूरे यहाँ पर टेन स्लाइड्स हमें बनकर मिल गए हैं। इन सभी स्लाइड्स को आप अपने पीपीटी में यूज़ कर सकते हो। आप और भी अगर डिटेल इसमें डालना है तो भी आप इस ChatGPT की मदद से इन पॉइंट्स को और डिटेल में भी ले सकते हो। अदरवाइज़ आप इस बुलेट पॉइंट्स को या फिर और स्लाइड्स अगर चाहते हो तो भी आप इस ChatGPT की मदद से जनरेट करा सकते हो।
आई होप अभी आपको पता चल चुका होगा कि ChatGPT के ऊपर प्रॉम्प्ट कैसे लिखना है और अपने टास्क को कैसे कंप्लीट करना है। वीडियो इंटरेस्टिंग लगा हो तो लाइक ज़रूर करना और इसी तरीके से एआई रिलेटेड वीडियोस देखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए, तब तक के लिए थैंक यू.